नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9 Sst सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर एट यानी कार्यपत्रक संख्या आठ को। यह आपकी 24 जुलाई 2021 की वर्कशीट रहेगी और आज की वर्कशीट भी काफ़ी ईजी रहने वाली है। पिछली दो वर्कशीट से हम इतिहास को जानने की कोशिश करते आ रहे हैं। सबसे पहली जो वर्कशीट थी उसमें हमने प्राचीन इतिहास की बात की थी, पिछली वर्कशीट में हमने मध्यकालीन इतिहास की बात की थी और आज की इस वर्कशीट में हम आधुनिक इतिहास की बात करेंगे कि आधुनिक इतिहास है उसकी प्रमुख घटनाएं क्या-क्या रही है। ओके, और साथ साथ थोड़ा सा समझेंगे कि इतिहास हमारे लिए कैसे इतना महत्वपूर्ण विषय है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। प्यारे बच्चों, आपके परिवार, आस पड़ोस से लेकर के पूरे विश्व में जो भी घटनाएं आज हो रही है उन सभी का कारण भूतकाल या इतिहास में छिपा होता है और इन्हीं घटनाओं के आधार पर भविष्य भी रचा जाएगा। यानी कि जो कुछ भी वर्तमान में होता है उसका कारण कहाँ होता है? इतिहास में होता है। और जो कुछ भी भविष्य में होगा वो भी कैसे प्रभावित होगा जो घटनाएं आज घटित हो रही है। जैसे आप अब पढ़ाई कर रहे हो, स्टडी कर रहे हो, आप कैसे स्टडी कर रहे हो ये सब कुछ आपका भविष्य बनाएगा। और जब आप भविष्य में पहुंचोगे तब ये सब कुछ क्या होगा? आपका इतिहास होगा। आपके पेरेंट्स, आपके परिवार के सदस्य आप क्या कुछ कर रहे हैं, कहाँ पर हैं, वो सब कुछ उनके इतिहास पर निर्भर है। यानी कि उनके इतिहास ने उनकी वर्तमान को प्रभावित किया है। तो इतिहास न केवल ये नहीं कि सिर्फ हम उस कहानियों को पढ़ते हैं कि डेट्स को पढ़ लिया हमने, कहाँ पे कितनी लड़ाइयाँ हुई थी वो पढ़ लिया, बल्कि इतिहास है हमारे वर्तमान और हमारे भविष्य दोनों को बेहतर बना सकता है। किसी भी समय में होने वाली घटना किसी न किसी पहले घटी घटना का परिणाम होती है और भविष्य के घटना का कारण भी बनती है। यानी कि अब जो कुछ हो रहा है वो परिणाम है जो पास्ट में हुआ था और भविष्य में क्या होगा उसका कारण बनेगी जो अब घटनाएं घटित हो रही है। इतिहास केवल भूतकाल को जानने के लिए नहीं बल्कि भविष्य को संवारने का भी माध्यम होता है। कैसे संवार सकते हैं कि जैसे इतिहास में कुछ भी हुआ अच्छा हुआ, ओके, जो कुछ भी अच्छा हुआ उनको हम अपना लेंगे और जो कुछ भी हमने गलतियां की, भूलें की, उनसे हम सबक लेंगे कि ये हमें दोबारा नहीं करनी है, जिससे हम वर्तमान भी बेहतर बना सकते हैं और अपना भविष्य भी सुधार सकते हैं। अब हम बात करते हैं मध्यकालीन इतिहास की। सत्रहवीं शताब्दी में जो यूरोपीय थे वो व्यापारी बनकर भारत आए थे। धीरे धीरे भारत में व्याप्त जो राजनीतिक अस्थिरता थी उसका लाभ उठाकर राजनीतिक प्रभाव बढ़ाने लगे। यानी कि सबसे पहले वो व्यापार के उद्देश्य से उद्देश्य से आए थे, क्योंकि भारत उस वक्त संसाधनों में काफ़ी ज़्यादा धनी था। प्राचीन काल से ही भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, क्योंकि सभी प्रकार के संसाधन यहाँ पर पाए जाते थे। इसके अलावा भारत के रेशम का कपड़ा, सूती वस्त्र है या दक्षिण भारत वो मसालों के लिए पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध था। तो इसलिए यूरोपीय जो थे वो यहाँ पर व्यापार करने आए। लेकिन जब व्यापार करने आए तो उन्होंने देखा कि यहाँ पर राजनीतिक एकता नहीं है, आपस में एकता नहीं है, आपस में एक दूसरे की सहायता नहीं करते हैं। तो इसी का उन्होंने लाभ उठाया, फूट डालो और राज करो की नीति को अपनाए, डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को अपनाए और धीरे धीरे अपनी ताकत को, अपनी शक्ति को बढ़ाने लगे। मुगल साम्राज्य के विघटन के साथ, विघटन मतलब मुगल साम्राज्य वो भी कमजोर हो चुका था, उसके कमजोर होने के साथ कुछ ऐसे रीजनल पावर्स यानी कि क्षेत्रीय शक्तियां वो निकल के आती है, जैसे मराठा, सिख, जाट, बंगाल और अवध के नवाब, रुहेले, इस प्रकार की शक्तियां निकल के आती। इससे क्या हुआ कि देश की राजनीतिक एकता तो भंग हो ही गई, क्योंकि मुगल साम्राज्य था वो कमजोर हो चुका था और अंग्रेजों के लिए रास्ता साफ हो चुका था। क्योंकि जब जो देश था वो जब टुकड़ों में बंटा हुआ था, जब एकता नहीं थी, तो एक एक कर को एक एक करके सबको पराजित करना आसान था। जो विदेशी व्यापार करने के लिए यहाँ आए थे, मौका देखकर यहाँ पर मालिक बन गए, क्योंकि उन्हें अच्छे से पता था कि एक दूसरे की ये सहायता कभी नहीं करेंगे। तो उन्होंने पॉलिसी बनाई एक दूसरे के खिलाफ न केवल उनको लड़ाया बल्कि जहां मौका दिखा अपनी शक्ति का, अपनी ताकत का भी इस्तेमाल किया। वर्चस्व की इस होड़ में अंग्रेज थे वो विजेता बनकर उभरे, यानी कि इसमें जो आपस में भी इनकी भाग दौड़ थी किसके बीच में, क्योंकि जो यूरोपीय व्यापारी आए थे उनके साथ डच भी आए थे, उनके साथ पुर्तगाली भी थे, फ्रेंच भी थे और अंग्रेज भी थे। जो आपसी इनकी लड़ाई थी उसमें अंग्रेज थी वो आगे निकले और बाकी को यहाँ पर भारत का ज़्यादातर हिस्सा वो छोड़कर भागना पड़ा। 200 वर्षों से भी कम समय में अधिकांश भारत पर उनका कब्जा हो चुका था, क्योंकि धीरे धीरे करके उन्होंने शुरुआत की। शुरुआत की उन्होंने व्यापार, जो व्यापारी के उद्देश्य से सूरत, बम्बई जो उस वक्त बम्बई कहा जाता था, मद्रास जो अब चेन्नई है, और कलकत्ता जो अब कोलकाता है, तो वहाँ से उन्होंने शुरुआत की। लेकिन धीरे धीरे वो पूरे देश के लगभग 200 वर्ष से भी कम समय में पूरे देश के वो मालिक बन जाते हैं। इस विदेशी दबदबे को भारत में, अगर इस विदेशी दबदबे की बात की जाए तो इसको मंगल पांडे, बख्त खान, बेगम हजरत महल, रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे ऐसे नायकों ने अठारह सत्तावन के विद्रोह द्वारा उखाड़ने का प्रयास किया। यानी कि अठारह सत्तावन में पहली बार अंग्रेजों को लगा कि भारतीय उनका विरोध करें, पहली बार लगा कि भारतीयों के पास भी ताकत है। लेकिन ये जो विद्रोह था, ये जो क्रांति थी अठारह सत्तावन की, वो प्रयास असफल रहता है। उसको बड़ी बेरहमी से अंग्रेज कुचल देते हैं। इसके कई सारे कारण थे। पहला जो कारण था कि एक उद्देश्य नहीं था आपस में, कोई पेंशन के लिए लड़ रहा था, कोई अपने बच्चे को राजा बनाना था, ओके, किसी को अपना साम्राज्य चाहिए था, वापस चाहिए था, तो अलग-अलग उद्देश्य थे, एक उद्देश्य नहीं था। दूसरे ये था कि कोई एक नेता नहीं था, सब अपने अपने सुरताल में गा रहे थे, यानी कोई एक साथ मिलकर नहीं चल रहे थे। एक कोई योग्य नेता भी नहीं था, ना एक उद्देश्य था और ना ही वो एक साथ एक योजनाबद्ध तरीके से वो लड़ रहे थे। उनके लक्ष्य थे, उद्देश्य थे, वो अलग अलग थे। दूसरा ये था कि हथियारों की कमी थी, योजना का अभाव था, धन का अभाव था, तो ऐसे बहुत सारे कारण थे जिसके कारण अठारह सत्तावन की क्रांति वो असफल रहती है। इसके बाद ब्रिटिश साम्राज्य में भारत का समावेश कर दिया जाता है, यानी कि उससे पहले क्या था, अठारह सत्तावन की क्रांति से पहले अठारह सौ अट्ठावन तक हम एक कंपनी के अधीन थे, यानी कि एक छोटी सी कंपनी थी, व्यापारी कंपनी थी, उसने पूरे देश को गुलाम बना रखा था, क्योंकि हम में एकता नहीं थी, क्योंकि हम मिलकर के उनके खिलाफ लड़ नहीं रहे थे। लेकिन अठारह सौ अट्ठावन के बाद हम ब्रिटेन के जो साम्राज्य, ब्रिटिश साम्राज्य, उसके अधीन आ जाते हैं और समस्त भारत पर ब्रिटिश शासन होने से भारत में एकता का सूत्र, यानी कि भारत है वो एकता के सूत्र में बन जाता है। यानी यहाँ पर पहली बार एकता आती है। जैसे हमने पिछली दो वर्कशीट में बात की थी कि मौर्य वंश के दौरान, गुप्त वंश के दौरान और बाद में मुगल वंश के दौरान भारत में एकता स्थापित होती है, क्योंकि पूरे देश में एक ही शासन व्यवस्था थी। अब अंग्रेजों के आने के बाद दोबारा से भारत एकता के सूत्र में बंध गया और ये जो एकता के सूत्र में बंधना था ये भारत के लिए कहीं ना कहीं फायदेमंद सिद्ध हुआ। उसके बाद रेलवे का विकास किया गया, पश्चिमी शिक्षा यानी कि अंग्रेजी भाषा है उसको बढ़ावा दिया गया, इससे भी भारतीयों को फायदा मिला। रेलवे के विकास से क्या हुआ कि हम एक कोने से दूसरे कोने पर जा सकते थे, उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम जा सकते थे। हम दक्षिण भारतीय और पूर्वी भारतीय, पश्चिमी भारतीय उन लोगों के संपर्क में आए, जो कि पहले इतना आसान नहीं था। दूसरा, एक भाषा मिल गई, तमिल भाषी से बात कर सकते थे हम, हम मद्रासी से बात कर सकते हैं, हम तेलुगु से बात कर सकते, तेलुगु भाषी उनसे बात कर सकते थे, हम गुजराती से जो उड़िया बोलते थे, यानी कि एक भाषा मिल गई हमें कॉमन, हमें परिवहन के साधनों के द्वारा आना जाना सुगम हो गया, इससे देश में एकता स्थापित हुई। ओके, एक शासन व्यवस्था होने के कारण, एक भाषा होने के कारण और रेलवे के विकास के कारण देश के लोगों को लगा कि हम सब एक हैं। बाद में कुछ समाज सेवी जैसे राजा राम मोहन रॉय, राजा राम मोहन रॉय ये वही शख्स थे जिन्होंने सती प्रथा का विरोध किया और उसके ऊपर कानूनी प्रतिबंध लगवाया था। स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद जैसे समाज सुधारक जो थे उनके कार्यों से भारत की जो स्वावलंबी ग्रामीण अर्थव्यवस्था थी उसके नष्ट होने से, यानी कि देश की अर्थव्यवस्था नष्ट हो गई थी, तो उससे भी लोगों में एक गुस्सा था, गुस्सा था कि इसके पीछे दोषी कौन है, अंग्रेजों की शोषणवादी नीति। ब्रिटिश शासन की जो अनर्थकारी नीतियां थी उनके कारण देश के मध्यम वर्ग के उदय होने के कारण राष्ट्रवाद की भावना उसका तेजी से विकास होता है। यानी कि बाद में एकता स्थापित हो चुकी थी, बाद में अंग्रेजों की शोषणवादी नीतियों के कारण जब लगा कि हाँ सबको अंग्रेज नहीं छोड़ रहे, वो सिर्फ अपना ही माल जमा किए जा रहे हैं, उसी वक्त कुछ समाज सुधारक आते हैं, वो भी देश की एकता के प्रति लोगों को जागरूक करते हैं। बाद में एक मध्यम वर्ग निकल के आता है जो पढ़ा लिखा वर्ग था, उसने भी लोगों को जागरूक किया। ओके, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस एक महत्वपूर्ण राजनीतिक दल का उस वक्त गठन होता है, उसने भी लोगों को एक साथ लेकर के चले। तो ऐसे बहुत सारे कारण बनते हैं जिन्होंने देश में राष्ट्रवाद के उदय को बढ़ावा दिया। राष्ट्रवाद क्या होता है? देश प्रेम की भावना, देश के प्रति लगाव की भावना, क्योंकि उससे पहले तो देश था ही नहीं, उससे पहले राजा होते थे और राजा के प्रति भावनाएं होती थी, देश कोई मानता ही नहीं था। लेकिन पहली बार राष्ट्रवाद की भावना का विकास हुआ कि हाँ भारत माता है और उसे हमें आज़ाद करना है, वो बेड़ियों में जकड़ी है, उसको हमें आज़ाद करना है। ओके, तो इस भावना का तेजी से विकास हुआ और इसमें कई सारी संस्थाएं हैं, उन्होंने महत्वपूर्ण योगदान दिया, जैसे आर्य समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, होम रूल लीग, इस प्रकार की संस्थाएँ उस वक्त गठित हुई जिन्होंने देश के लोगों को जागरूक किया, अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष करने के लिए तैयार किया, मानसिक तौर पर भी और सीधे तौर पर भी। ओके, और साथ ही साथ कुछ जो देशभक्त जो नेता थे उस वक्त के, क्रांतिकारी नेता थे, उनका भी महत्वपूर्ण योगदान रहा। जैसे बाल गंगाधर तिलक, जिनका कहना था कि स्वराज मेरा जन्म जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। विपिन चंद्र पाल, गोपाल कृष्ण गोखले, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, जवाहरलाल नेहरू, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, अशफाकुल्ला, इस प्रकार के ही क्रांतिकारी थे और नेता थे जिन्होंने देश के लिए संघर्ष किया, अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष किया और अंत में अंग्रेजों को अपना बोरिया बिस्तर लेकर के इस देश को छोड़ करके जाना पड़ा और हम उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो पाते हैं। तो ये मध्यकालीन हमारा इतिहास था। हालांकि मध्यकालीन इतिहास की बात करें तो उसको समझने के लिए हमें बहुत दिन चाहिए, कई महीने चाहिए। यहाँ एक वर्कशीट में हम सब कुछ नहीं समझ सकते, लेकिन मोटे तौर पे हमने समझा कि क्या कुछ हुआ था, कैसे आज़ादी हमें मिली थी। ये आज़ादी इतनी आसान नहीं थी। अब शायद हम ना समझ पाएँ, लेकिन उस वक्त अगर हम कल्पना करें तो भी रूह कांप जाती है कि किस तरीके से हमने उन अंग्रेज़ों का सामना किया था, किस तरीके से हमने उनको भगाया था। ओके, तो ये हमने थोड़ा सा समझा हमारे आधुनिक काल के बारे में। अब हम सेकंड सेगमेंट की बात करेंगे, उससे पहले हमें कुछ पिक्चर्स दी गई है इस वर्कशीट में, उनको देखिए। यहाँ पे जो पिक्चर्स दी गई है, पहली जो पिक्चर दी गई ये है राजा राम मोहन रॉय की, जो समाज सुधारक हुए हैं। उसके बाद बाल गंगाधर तिलक की ये पिक्चर दी गई है, जो राष्ट्रीय नेता हुए हैं। और यह है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो पिक्चर दी गई, उनका भी देश की आज़ादी में, देश के स्वतंत्रता संग्राम में बहुत अतुल्य महत्वपूर्ण योगदान था। तो प्यारे बच्चों, अपने देश के गौरवशाली अतीत को याद करते हुए, पिछली गलतियों से सबक लेते हुए हमें अब अपना वर्तमान बेहतर करना है और भविष्य उसको और बेहतर बनाना है। ओके, तो ये थी हमारी इतिहास की यात्रा। हमने समझा कि कब कुछ, कब क्या कुछ हुआ था हमारे इतिहास में। अब हम बात करेंगे प्रश्नोत्तर की। आज की इस वर्कशीट में हमें चार बेहद आसान से प्रश्न दिए गए। पहला जो हमारा क्वेश्चन दिया गया कि इतिहास वर्तमान, हमारे वर्तमान और भविष्य को किस प्रकार प्रभावित करता है। ओके, हमारा जो प्रश्न दिया गया वर्कशीट में, वहां पर यहाँ पर लिखा गया कि इतिहास हमारे वर्तमान और हमारे इतिहास को, लेकिन यहाँ पे आएगा वर्तमान। ओके, तो हमारा इतिहास और हमारे वर्तमान और भविष्य को किस प्रकार प्रभावित करता है, ये हमें बताना है पहले प्रश्न में। हमारे जो वर्तमान में होने वाली घटनाओं का आधार है वो कहीं ना कहीं इतिहास में छिपा होता है। हमारे अतीत में घटने वाली अच्छी घटनाओं को अपना सकते हैं हम, जबकि गलतियों से सबक ले सकते हैं। इससे हमारा वर्तमान और भविष्य दोनों बेहतर कर सकते हैं। ओके, हमें सिंपल सा बताना है कि वर्तमान और भविष्य कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो हमारी जो भी घटनाएं आज घटित हो रही है उनका इतिहास कहाँ है, जो उनका आधार कहाँ है, वो इतिहास में छुपा है। तो इतिहास में जो भी अच्छा हुआ है उसको हम अपनाएंगे, जो भी कुछ भी हमने गलतियां की है, जो कुछ भी भूलें की है, उनसे हम सबक लेंगे, सीख लेंगे। ओके, इससे हमारा वर्तमान और भविष्य दोनों बेहतर होंगे। उसके बाद दूसरा प्रश्न दिया गया, सेकंड जो हमारा क्वेश्चन दिया गया कि यूरोपीय व्यापारी भारत में अपना राजनीतिक प्रभाव जमाने में सफल क्यों हो गए थे।
तो भारत में राजनीतिक एकता के अभाव के कारण यूरोपीय व्यापारी हमारे देश में अपना राजनीतिक प्रभाव जमाने में सफल हो गए थे। तो यहाँ पे हमारा कारण बनेगा राजनीतिक एकता के अभाव के कारण, हमें एकता नहीं थी। तीसरा प्रश्न दिया गया, जो हमारा थर्ड क्वेश्चन दिया गया कि भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के उदय के विभिन्न कारणों पर प्रकाश डालना है। ओके, राष्ट्रीय आंदोलन है, उसके उदय के कारण क्या थे, राष्ट्रवाद के विकास के कारण क्या थे। तो हम चार कारण यहाँ पे बताएंगे। पहला, अंग्रेजों की शोषणवादी नीति। अंग्रेजों की शोषणवादी नीति के कारण देश के लोगों को लगा कि हमारा साझा दुश्मन है और इसको हमें मिलकर के हराना होगा, इससे देश के लोगों में एकता स्थापित हुई। दूसरा, समाज सुधारकों के प्रयास के कारण भी समाज सुधारकों ने जो सामाजिक बुराइयां थी, कुरीतियां थी, उनको दूर किया और लोगों में एकता स्थापित की कि हम समाज में अगर बंट करके रहें तो शायद हम अंग्रेजों का बाहरी शक्तियों का सामना नहीं कर पाएंगे। तो उनका भी एक अतुल्य योगदान रहा था। तीसरा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नेतृत्व। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन अठारह में किया जाता है और यही वो दल था जो आज़ादी तक हमें पहुंचाता है। इसी के नेतृत्व में स्वतंत्रता संग्राम है वो आगे बढ़ाया जाता है। राष्ट्रीय नेताओं का भी अतुल्य महत्वपूर्ण योगदान रहा, जिसमें गांधी जी, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, गोपाल कृष्ण गोखले, ओके, और साथ साथ जो क्रांतिकारी थे उनका भी महत्वपूर्ण योगदान रहा। तो इनके योगदान के कारण देश के लोगों में एकता स्थापित हुई, देश के लोगों को एक सपना दिखाया गया कि कैसे हम आज़ादी प्राप्त कर सकते हैं, कैसे हम अंग्रेजों को भगा सकते हैं और मिलकर के हमने संघर्ष किया। ओके, तो ये मुख्य कारण थे भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के उदय के। उसके बाद चौथा हमारा प्रश्न रहेगा, जो चौथा प्रश्न दिया गया कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम के नायकों के बारे में जानकारी जुटाइए। ठीक, तो भारत के स्वतंत्रता संग्राम के जो प्रमुख नायक थे उनमें महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल, सरदार पटेल, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आज़ाद, गोपाल कृष्ण गोखले, चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, अशफाक उल्ला खान, इनका योगदान प्रमुख रहा था। तो आपको लिखना सिर्फ इतना है, लेकिन इनके बारे में आप जानकारी गूगल पे सर्च कर सकते हो। गूगल बाबा को बोलिए, वो आपको सर्च करके सब कुछ बता देंगे। तो आप एक्स्ट्रा नॉलेज भी उनके बारे में, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है वो भी वहाँ से ले सकते हो। तो ये थी हमारी आज की आसान सी वर्कशीट। कुछ ही दिनों में हम आपकी सोशल साइंस की एमसीक्यूज की सीरीज लेकर के आ रहे हैं। आपके सोशल साइंस के जितने भी चैप्टर है क्लास नाइन्थ के, उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ओके, वन मार्क्स के क्वेश्चन, थ्री मार्क्स के क्वेश्चन, फाइव मार्क्स के क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश में अलग अलग हमने डिस्कस किए हैं। अब एक और सीरीज लेकर के आ रहे हैं जिसमें हम हर चैप्टर के एमसीक्यू जितने बनेंगे ट्वेंटी थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट वो सभी आपके साथ शेयर करेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप ऐसे ही हमारे साथ बने रहेंगे। अगर आज की ये वर्कशीट आपको अच्छी लगी, सब कुछ समझ में आया, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ हमने आपके लिए लास्ट ईयर भी पब्लिश किया था सिक्किम प्रोजेक्ट।
हिंदी का, इंग्लिश का, सोशल साइंस का, साइंस का, मैथ्स का, संस्कृत का, पंजाबी का, सभी सब्जेक्ट का सिक्किम प्रोजेक्ट है वो ऑलरेडी पब्लिश हो चुका है। तो अब आपको फिर से ये सिक्किम प्रोजेक्ट मिलने वाला है, कुछ स्कूल के स्टूडेंट्स को मिल भी चुका है। तो अगर आपको ये सिक्किम प्रोजेक्ट करना है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, प्रोजेक्ट्स एंड असाइनमेंट्स में, वहाँ पर आपको हर लैंग्वेज का, हर सब्जेक्ट का सिक्किम प्रोजेक्ट आपको मिल जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.